गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं current GKWITH REVISION, myself Rakesh Kumar. आज अपने बात करते हैं December month के last week की। So this is the part number fourth of December month. फिर बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। Global visionary of sustainable business and peace पुरस्कार से अभी हाल ही में किसे सम्मानित किया गया? सो रतन टाटा जी को बेसिकली सम्मान से सम्मानित किया गया है और ये जो सम्मान है उनको federation of Indo Israel chamber of commerce के द्वारा पर्टिकुलर प्रोवाइड करवाया गया है। फिर बात करते हैं इसी के साथ साथ में रतन टाटा जी को अभी हाल ही में ASSOCHAM enterprises of the century award भी प्रोवाइड करवाया गया, जो कि प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इनको प्रोवाइड करवाया गया। इसी के साथ साथ Indo American chamber of commerce के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के द्वारा भी रतन टाटा जी को सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में कितने नए गेम्स को जोड़ा गया है। सो फोर गेम्स को इसके अंदर जोड़ा गया है और अभी टोटल जो है ट्वेंटी गेम्स हो गए हैं जिनके लिए कंपटीशन वहां पर आयोजित किया जाएगा। फिर बात करते हैं 2021 के अंदर जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स होंगे वो हरियाणा के पंचकुला के अंदर इनका आयोजन किया जाएगा। अब अपने बात करते हैं ये जो फोर गेम्स जोड़े गए हैं, जैसे कि थांग ता, ये जो है मणिपुर का गेम है, इसको जोड़ा गया। मध्य प्रदेश का मलखम गेम को जोड़ा गया, पंजाब का ताकताका जो है इस गेम को जोड़ा गया और केरला का जो काला रिपाइतु है इस गेम को इसके अंदर जोड़ा गया है। फिर अपने बात करते हैं यहीं पर हरियाणा के पंचकुला के अंदर ही ये जो गेम्स अपने खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जब आयोजन हो जाएगा उसके बाद फर्स्ट टाइम ब्रिक्स के स्पोर्ट्स गेम का आयोजन भी यहीं पर होगा। फिर बात करते हैं आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2020 की जो मेज़बानी है वो न्यूजीलैंड कंट्री के द्वारा की जाएगी। फिर यदि अपने बात करते हैं तो न्यूजीलैंड के अंदर भारतीय मूल की एक पर्सन मिस प्रियंका राधाकृष्णा जो है पहली बार भारतीय मूल की कोई मंत्री वहां पर बनी है। फिर बात करते हैं कुश्ती के जो व्यक्तिगत विश्व कप हुआ, individual world cup of wrestling 2020 जो कि सर्बिया के अंदर हुआ था, उसके अंदर भारत की तरफ से एकमात्र जो मेडल है वो अंशु मलिक ने जीता, जो कि सिल्वर मेडल है उनके द्वारा जीता गया। फिर बात करते हैं किस भारतीय ने young champions of the earth पुरस्कार जीता, सो विद्युत मोहन जो है उनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं गोवा मुक्ति दिवस जो है पर्टिकुलर नाइनटीन्थ दिसंबर को मनाया जाता है और ये जो डे है पर्टिकुलर इस दिन गोवा को भारतीय सरकार के द्वारा मुक्त करवाया गया था या भारतीय सेना के द्वारा मुक्त करवाया गया था, वहाँ पर पुर्तगाली अपने राज कर रहे थे। फिर बात करते हैं भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2020 जो है कब आयोजित किया जाएगा या फिर किया गया। सो इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर तक इसका आयोजन किया गया, जो कि न्यू दिल्ली के अंदर वर्चुअली इसका आयोजन किया गया था और इसका जो उद्घाटन है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा किया गया। फिर बात करते हैं उत्तर पूर्व के किस राज्य में पहला ग्लास ब्रिज बना है। सो बिहार जो स्टेट है वहाँ पर ये पहला ग्लास ब्रिज बना है, जिसका उद्घाटन वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी उनके द्वारा किया गया। अब यदि इसी तरह से अपने बात करते हैं सो ये जो ग्लास ब्रिज बना है बिहार के अंदर, ये भारत का सेकंड ग्लास ब्रिज है और पहला जो ग्लास ब्रिज है वो उत्तराखंड के देहरादून के अंदर बना हुआ है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। पंडित दीनदयाल उपाध्याय दूरसंचार कौशल उत्कृष्टता पुरस्कार से अभी हाल ही में श्रीनिवास कर्णम जो कि केरला के हैं उनको सम्मान से सम्मानित किया गया और सुरभातकार को इसके लिए सम्मानित किया गया है। श्रीनिवासन कर्णम है, इन्होंने पर्टिकुलर जो सी मोबाइल बैंड कम्युनिकेशन होता है, एक इसके अंदर प्रॉब्लम आती है, उसके सॉल्यूशन के लिए उनको ये सम्मान से सम्मानित किया गया। इनके तहत जब इसका सॉल्यूशन किया गया तो जो भी अपना सागर होते हैं उसके अंदर डीप के अंदर कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम उनके द्वारा सोल्व कर दी गई। फिर बात करते हैं सुरभातकार की। सो इन्होंने अभी एक सेंसर युक्त एक ऐसी डिवाइस का निर्माण किया है जिसके तहत जो भी अपने ट्रेन होती है, जब ये ट्रेन चलती है उसके सामने कोई भी अपने एनिमल्स आ जाते हैं तो उनसे उनके टक्कर के बाद उनकी मौत हो जाती है। सो जब भी ये जो डिवाइस यहाँ पर लगाई जाएगी तो उनको इससे पहले ही इन्फॉर्म मिल जाएगी कि वहाँ पर कोई ना कोई है, सो उससे उनका बचाव हो सकता है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, किस राज्य ने एक विशेष अभियान विरासत स्टार्ट किया है? सो उत्तर प्रदेश जो राज्य है उसके द्वारा बेसिकली ये अभियान स्टार्ट किया गया और इस अभियान के तहत वहाँ की जो भी गाँवों की ज़मीन है उनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। कुछ ऐसी भी ज़मीन है जो किसी के नाम पर नहीं है, सो उनको उनका मालिकाना हक प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिससे कि वो जो भूमि है वो वहाँ के भू माफियाओं के हाथों में नहीं लगे। फिर बात करते हैं BBC sports personality of the year 2020 के रूप में किसे चुना गया? सो लेविस हैमिल्टन को इसके लिए चुना गया है और इससे पहले उन्होंने ये जो प्राइज़ है 2014 के अंदर भी जीता था। लेविस हैमिल्टन बेसिकली मर्सिडीज जो कंपनी है उसके ड्राइवर हैं और ये जो लेविस हैमिल्टन है इन्होंने इस बार की जो 17 ग्रैंड प्रिक्स हुई थी उसके अंदर टोटल 12 ग्रैंड प्रिक्स इन्होंने जीती थी और ये 7 टाइम के वर्ल्ड चैंपियंस भी रहे हुए हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा भारत की पहली सुरंग पवन सुरंग प्रेक्षण सुविधा का शुभारंभ जो है वो कहाँ पर किया गया? सो तेलंगाना के अंदर बेसिकली इसका शुभारंभ किया गया है। फिर बात करते हैं Vajpayee the years that change India नाम से एक पुस्तक लिखी गई। इस पुस्तक के जो लेखक है वो शक्ति सिंह जी हैं। फिर बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस जो है पर्टिकुलर ट्वेंटी दिसंबर को मनाया गया। विद्युत क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहले उत्कृष्टता केंद्र या फिर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का जो उद्घाटन है वो हमारे देश के जो विद्युत राज्य मंत्री है राजकुमार सिंह जी के द्वारा किया गया और ये जो है हरियाणा के गुरुग्राम में इसका उद्घाटन किया गया, जो कि वहाँ पर एक स्किल डेवलपमेंट का सेंटर है, वहीं पर इसका उद्घाटन किया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अमेरिकी स्पेस फोर्स का नया नाम क्या रखा गया है? सो इसका नाम रखा गया है गार्जियंस। इस स्पेस फोर्स का जो निर्माण है वो वहाँ के जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप थे उनके द्वारा 20 दिसंबर 2019 के अंदर किया गया था और अब इसको लगभग वन ईयर कंप्लीट हो गया। उसी के देखते हुए उसको नया नाम दिया गया है गार्जियंस। फिर बात करते हैं किस राज्य के लिए प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी जी है उनके द्वारा सेहत स्वास्थ्य योजना स्टार्ट की गई है। सो जम्मू एंड कश्मीर जो राज्य है वहाँ की जनता को इस योजना से लाभ मिलेगा। वहाँ की पर्टिकुलर हर एक पर्सन्स को स्वास्थ्य योजना का लाभ मिले, उसी के लिए इसका आ, आ, ये जो योजना है वो स्टार्ट की जा रही है। लगभग वहाँ के प्रत्येक नागरिक को आयुष्मान भारत के तहत योजना स्वास्थ्य जो योजना है वो प्रोवाइड करवाई गई है, लेकिन जो भी पर्सन उस योजना के अंदर नहीं आ रहे हैं उनको इस योजना के अंदर सम्मिलित किया जाएगा। फिर इसी तरह से बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर का एक कॉलेज है अमर सिंह कॉलेज, उसी को अभी हाल ही में यूनेस्को अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं कोलोगन बॉक्सिंग विश्व कप 2020 की जो मेडल लिस्ट है उसके अंदर भारत का स्थान कौन सा रहा, तो भारत उसके अंदर सेकंड पोजीशन पे रहा है। ये जो कोलगन है बेसिकली जर्मनी के अंदर प्रेजेंट है और यहीं पर बॉक्सिंग का वर्ल्ड कप हुआ 2020 का, जिसके अंदर फर्स्ट पोजीशन जो है वो जर्मनी ने ली और 16 मेडल जर्मनी के द्वारा जीते गए। और इंडिया जो है सेकंड पोजीशन पे रही और इसके द्वारा 9 मेडल्स जीते गए हैं। फिर बात करते हैं लेगियन ऑफ मेरिट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया। सो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को इस सम्मान से सम्मानित किया गया और ये जो अवार्ड है बेसिकली यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा प्रोवाइड करवाई गई थी। फिर इसी के साथ साथ जो अमेरिका अपने ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री है स्कॉट मॉरिसस उनको और जापान के जो प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे उनको भी इस सम्मान से सम्मानित किया गया। फिर नेक्स्ट बात करते हैं reporting India my seventy year journey as a journalist शीर्षक पुस्तक के जो लेखक है वो प्रेम प्रकाश जी हैं। इसी तरह से अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया? जो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर है उसको ये डे मनाया गया। हमारे देश के जो बहुत ही फेमस गणितज्ञ थे रामानुजन जी, उनकी बर्थ एनिवर्सरी के रूप में ये डे मनाया जाता है। इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं सो सशस्त्र रामानुजन पुरस्कार जो है पर्टिकुलर इवा शाही को प्रोवाइड करवाया गया। और इसी तरह से आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि young mathematician of the award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है। और आपको मैं हिंट दे देता हूं कि वो जो पर्सन है एक वुमेन्स है और पर्टिकुलरली वो ब्राज़ील की रहने वाली है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। Status of leopard in India 2018 शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की गई, जिसके अंदर बताया गया कि इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा जो लेपर्ड है अभी प्रेजेंट टाइम में प्रेजेंट है, ऑलमोस्ट 12,000 के आसपास है ये। और ये जो रिपोर्ट जारी गई है वो प्रकाश जावड़ेकर जो कि हमारे पर्यावरण मंत्री है उनके द्वारा जारी की गई है। फिर बात करते हैं किस राज्य सरकार ने गरीब व्यक्तियों के लिए दीनदयाल क्लिनिक जो है वो स्टार्ट किए गए। सो गुजरात सरकार के द्वारा बेसिकली ये स्टार्ट किए गए हैं। इसी तरह से ये जो क्लिनिक स्टार्ट किए गए हैं, दिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली के अंदर जो मोहल्ला क्लिनिक है वो स्टार्ट किया गया है। और इसी तरह से तमिलनाडु के अंदर अम्मा क्लिनिक योजना भी स्टार्ट की गई है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। भारत के पहले स्वदेशी डिजिटल परिसंपत्ति प्रबंध मंच का नाम क्या रखा गया? सो डिजी बॉक्स इसका नाम रखा गया है। ये बेसिकली एक स्टोरेज सिस्टम होता है जिसके अंदर आप अपने टू जी बी तक के जो भी डेटाज हैं उनको आप स्टोर रख सकते हैं। फिर बात करते हैं ये जो डिजी बॉक्स है पर्टिकुलर हमारे जो नीति आयोग है उनके जो सीईओ है अमिताभ कांत जी, उनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। फिर बात करते हैं पश्चिम बंगाल के पहले तेल और गैस भंडार का नाम क्या रखा गया? सो बंगाल बेसिन इसका नाम रखा गया है और ये ओएनजीसी के द्वारा संचालित किया जाएगा। फिर बात करते हैं हाल ही में किस देश ने अपने नए लॉन्ग मार्च 8 कैरियर के साथ 5 सैटेलाइट्स को स्पेस के अंदर लॉन्च किया? सो चाइना कंट्री के द्वारा बेसिकली इसको लॉन्च किया गया है। फिर बात करते हैं किस राज्य ने संयुक्त राष्ट्र महिलाओं के साथ यूएन वुमन के साथ भारत का पहला जो जेंडर डेटा हब है उसको स्थापित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। सो केरला राज्य के द्वारा पर्टिकुलर ये हस्ताक्षर किए गए हैं और केरला के अंदर ही भारत का पहला जो जेंडर डेटा हब है उसको स्थापित किया जाएगा। फिर नेक्स्ट बात करते हैं एसोचम का नया अध्यक्ष अभी हाल ही में किसे बनाया गया? सो विनीत अग्रवाल जी हैं, उनको इसका अध्यक्ष बनाया गया है। और आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर ये भी बता सकते हैं कि एसोचम के द्वारा एक जो प्राइज़ है वो प्रोवाइड करवाया गया रतन टाटा जी को, वो कौन सा अवार्ड उनको प्रोवाइड करवाया गया है, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे। और इसके बारे में मैंने आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन था उसके अंदर बताया भी था। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय किसान दिवस जो है 23 दिसंबर को मनाया गया, जो कि हमारे देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री थे चरण चौधरी चरण सिंह जी, उनकी बर्थ एनिवर्सरी के रूप में पर्टिकुलर ये डे मनाया जाता है। फिर इसी तरह से अपने बात करते हैं किस बैंक ने online portal infinite India start किया गया? सो आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा पर्टिकुलर ये स्टार्ट किया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं किस संस्था ने प्रतिष्ठित स्थिरता C W I I T C पुरस्कार 2020 जीता? So NTPC national thermal power corporation के द्वारा पर्टिकुलर ये जीता गया है और 2019 के अंदर भी उनके द्वारा ये अवार्ड जीता गया था। एनटीपीसी की यदि बात करते हैं तो 1974 या 75 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी और गुरदीप सिंह पुरी जो है, गुरदीप सिंह जी इसके अभी एमडी बने हुए हैं। और यदि अपने C W I I T C की बात करते हैं तो centre for excellence for sustainable development confederation of Indian industry जो है इसका फुल फॉर्म रहता है। फिर बात करते हैं कर्नाटका राज्य के किसानों के लिए वहाँ की सरकार के द्वारा फ्रूट्स नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया गया और ये जो फ्रूट्स है इसका जो फुल फॉर्म है वो बेसिकली लिखा गया farmer registration and unified beneficiary information system, इसका फुल फॉर्म रखा गया है। फिर बात करते हैं किस क्षेत्र में कैबिनेट ने हाल ही में 100% एफडीआई को मंजूरी दी। सो डी टू एच या डायरेक्ट टू होम सर्विस जो है पर्टिकुलर उसके अंदर 100% के भी हाल ही में मंजूरी प्रोवाइड करवाई गई है। और 2020 के अंदर सबसे ज़्यादा जो एफडीआई लगाने वाली कंट्री है वो सिंगापुर है, जो कि फर्स्ट पोजीशन पे है इंडिया में। फिर बात करते हैं अयोध्या शीर्षक पुस्तक के जो लेखक हैं वो कौन हैं, और ये जो बुक है पर्टिकुलर महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के द्वारा जारी की गई है। सो माधव भंडारी जी इस पुस्तक के लेखक हैं। इसी तरह से इससे एक मिलती जुलती बुक है अमेजिंग अयोध्या, सो उसके राइटर कौन है उसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट्स के बारे में बताएंगे। सो टोटल आज थ्री क्वेश्चन हो चुके हैं जिनका आंसर मुझे आप लोग कमेंट्स के अंदर बताएंगे। फिर बात करते हैं Kamala Devi Chattopadhyay new India foundation book prize 2020 के जो विजेता है वो अमित आहूजा और जयराम रमेश जो कि हमारे देश के भूतपूर्व केंद्रीय मंत्री थे, इन दोनों को इनकी बुकों के लिए शेयर के अंदर ये प्राइज़ दिया जाएगा। इसके तहत 15 लाख रुपीस की राशि दी जाएगी, दोनों के बीच में हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है ट्वेंटी फोर दिसंबर को मनाया गया। इसी के साथ ही अपनी बात करते हैं रक्षा बलों के साथ किस बैंक ने बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज नाम से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। सो बैंक ऑफ बड़ौदा ने इस पे हस्ताक्षर किए हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा जो पर्टिकुलर हमारी इंडियन नेवी है या फिर जो कोस्ट गार्ड है उनको पर्टिकुलर कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाएगी, उसी के साथ ये समझौता किया गया है। फिर यदि अपने बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करते हैं तो बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा भी हाल ही में महिला आत्मनिर्भर योजना स्टार्ट की गई थी और इजी 2.0 एक इंडेक्स जारी किया गया था जिसके अंदर बैंक ऑफ बड़ौदा जो है फर्स्ट पोजीशन पे रहा था। फिर बात करते हैं ओह मिजोरम नाम की एक पुस्तक का जो विमोचन है वो हमारे देश के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी के द्वारा किया गया और ये जो पुस्तक है वो मिजोरम के जो राज्यपाल है पिल्लई जी उनके द्वारा लिखी गई है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? सो अरूप कुमार गोस्वामी जो है पर्टिकुलर इनको इस के लिए नियुक्त किया गया है। इसी तरह से यदि तेलंगाना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं तो हिमा कोहली जो है वहाँ की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है। सो ये दोनों क्वेश्चन important question रहेंगे। NTPC exam के तहत किसी एक शिफ्ट के अंदर आपको ये क्वेश्चंस देख सकते हो। फिर बात करते हैं किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा जो हॉकी स्टेडियम का निर्माण होगा, सो उड़ीसा के अंदर होगा। और उड़ीसा के भी अभी जो हाई कोर्ट के अध्यक्ष हैं एम एस मुरलीधर, वो भी यहाँ के बने हैं। फिर बात करते हैं पूर्वी दिल्ली के अपने संसदीय क्षेत्र में किस क्रिकेटर ने जन रसोई कैंटीन का शुभारंभ करेंगे, जो कि 26 जनवरी 2021 को इसका शुभारंभ किया जाएगा। सो गौतम गंभीर जो कि पहले क्रिकेटर थे, अब एक पॉलिटिशियन बन चुके हैं, उनके द्वारा इस जन रसोई कैंटीन को शुभारंभ किया जाएगा, जिसके तहत एक रुपये में दोपहर का भोजन वहां पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। इस कैंटीन की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि किसी भी सरकार के द्वारा इसकी में कोई भी हेल्प नहीं ली जा रही है। फिर बात करते हैं भारत की जो नई रामसर साइट है वो तसोकार साइट है। इंडिया के अंदर अब अभी 42 रामसर साइट्स हो चुकी है और ये जो साइट है पर्टिकुलर लेह लद्दाख के अंदर प्रेजेंट है। और इससे पहले भी लद्दाख के अंदर एक साइट मौजूद है जिसको तसा माजरी के नाम से जाना जाता है या फिर माउंटेन लेक के नाम से भी उसको जाना जाता है। फिर बात करते हैं देश में कौन सी बैंक हंड्रेड बैंकिंग वित्तीय सेवाओं और बीमा कंपनियों में एक लिस्ट जारी की जिसके अंदर टॉप पे रही। सो H D F C bank जो है पर्टिकुलर इसके अंदर टॉप पे रहा है। और H D F C bank की बात करते हैं तो इसके द्वारा भी हाल में फ्रॉड जो ट्रांजेक्शन होते हैं उनको रोकने के लिए मुँह बंद रखो अभियान एक स्टार्ट किया गया था। फिर इसी तरह से मर्चेंट सॉल्यूशन 3.0 स्कीम भी इस बैंक के द्वारा स्टार्ट की गई थी। फिर बात करते हैं सुशासन दिवस जो पर्टिकुलर 25 दिसंबर को मनाया गया, जो कि हमारे देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री जी थे, उनकी बर्थ एनिवर्सरी के रूप में ये डे मनाया जाता है। और 2014 के अंदर ये सबसे पहले मनाया गया और इस बार ये जो डे मनाया गया वो सेवनटीन सेवन्थ नंबर का ये डे मनाया गया था। फिर बात करते हैं किस केंद्रीय मंत्री ने स्वच्छता अभियान ऐप लॉन्च किया। सो थावरचंद गहलोत जी जो कि हमारे देश के सामाजिक न्यायिक अधिकारिता मंत्रालय मंत्री हैं, उनके द्वारा बेसिकली ये ऐप को लॉन्च किया गया है। फिर बात करते हैं end of train telemetry system का उपयोग करने वाला भारत का जो रेलवे जोन है वो कौन सा बना। साउथ सेंट्रल रेलवे जो ये जो जोन बना है इसका हेडक्वार्टर सिकंदराबाद के अंदर प्रेजेंट है। और इसका जो एक्सपेरिमेंट किया गया ये जो है उड़ीसा के तालचर एंड पारादीप के बीच में एक ट्रेन चलाई गई जिसके तहत किया गया। इसके तहत बेसिकली क्या होता है कि, कि जो भी अपना ट्रेन होती है, ट्रेन का ये आपका इंजन का पार्ट है और ये आपका बीच के अंदर जो भी बोगीज होती है वो है, और लास्ट का ये आपका गार्ड्स का रूम है। अब क्या होता है कि इसके अंदर ये जो सिस्टम बनाया गया है एंड ऑफ ट्रेन टेलीमेट्री, इसके तहत एक डिवाइस लगाई जाती है जो कि एच ओ टी जिसको बोला जाता है, हेड ऑफ ट्रेन के अंदर स्टैब्लिश की जाती है। इसी के तहत जो अपना लास्ट पोर्शन होता है ट्रेन का, एंड ऑफ ट्रेन जिसको कहा जाता है, वहाँ पर ये डिवाइस इंस्टॉल की जाती है। इसके तहत जो गार्ड होता है उसकी इस सिस्टम के अंदर कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। सो यदि ये सिस्टम सक्सेसफुल होता है तो मे भी आगे आने वाले दिनों के अंदर जो गार्ड की जॉब है वो खतरे में आ सकती है। फिर बात करते हैं, ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GKWITH REVISION को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया है उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। So at the last, thanks for watching, thank you, thank you so much.